दोस्तों, आज की हमारी वीडियो हिंदी के एक बहुत ही फेमस नाटक के बारे में है, जिसका नाम है अंधेर नगरी, जिसे लिखा है हिंदी लिटरेचर के जाने माने नाटककार bhartendu harishchandra जी ने। नाटक की ओर बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, क्योंकि ये हमारे चैनल के ग्रो करने के लिए बहुत ही आवश्यक है। बहरहाल चलिए चलते हैं नाटक की ओर। इस नाटक की कहानी की शुरुआत कुछ यूँ होती है। एक महंत जी अपने दो शिष्यों के साथ भिक्षा मांगने के लिए अपने आश्रम से निकलते हैं। जैसे ही वो एक नगर के पास पहुंचते हैं तो उस नगर की भव्यता को देखकर सहसा ही महंत जी अपने शिष्यों से बोलते हैं, बच्चा नारायण दास, ये नगर तो दूर से बड़ा सुंदर दिखलाई पड़ता है, देख कुछ भिक्षा उच्चा मिले तो ठाकुर जी का भोग लगे। इस पर नारायण दास बोलता है, गुरुजी महाराज, नगर तो नारायण के आश्रय से बहुत ही सुंदर है, पर भिक्षा सुंदर मिले तो बड़ा आनंद होए। महंत जी आदेश देते हुए बोलते हैं, बच्चा गोवर्धन दास, तू पश्चिम की ओर से जा और नारायण तू पूरब की ओर जाएगा। देख जो कुछ सीधा सामग्री मिले तो श्री सालग्राम जी का भोल भोग सिद्ध हो। गोवर्धन दास बोलता है, गुरुजी मैं बहुत सी भिक्षा लाता हूँ, यहाँ लोग तो बड़े मालवार दिखलाई पड़ते हैं, आपको चिंता मत कीजिए। इस पर महंत जी बोलते हैं, देखना बच्चा, बहुत लोभ मत करना, लोभ पाप का मूल है। जब दोनों शिष्य नगर में पहुंचते हैं तो बाजार की भव्यता को देखते ही वो चकित हो जाते हैं। बाजार में तरह तरह की चीज़ें बेची जा रही हैं। कबाब वाला एक तरफ कबाब बेच रहा है, चना जोर गरम वाला चना को जोर गरम बेच रहा है, पास में ही हलवाई गरम गरम जलेबियाँ सेक रहा है। बनिए अपनी दुकान पर आटा और चीनी लिए हुए बैठे हैं। गोवर्धन दास बनिया के पास जाता है और बोलता है, क्यों भाई बनिए, आटा कितने सेर? बनिया, टके सेर। गोवर्धन दास, ओ और चावल? बनिया, टके सेर। गोवर्धन दास, और चीनी? बनिया, टके सेर। गोवर्धन दास, सब टके सेर, सचमुच? बनिया बोलता है, हाँ महाराज, क्या झूठ बोलूँगा। फिर गोवर्धन दास हलवाई के पास जाकर, क्यों हलवाई, मिठाई कितनी सेर? हलवाई बोलता है, बाबा जी लड़ुआ, हलवा, जलेबी, गुलाब जामुन, खाजा सब टके सेर। गोवर्धन दास बोलता है, वाह वाह, बड़ा आनंद है। क्यों बच्चा, मुझ से मस्करी तो नहीं करता, सचमुच सब टके सेर है? हलवाई इस पर बोलता है, हाँ बाबा जी, सचमुच सब टके सेर है, इस नगरी की चाल ही यही है, यहाँ सब चीज़ टके सेर ही बिकती है। गोवर्धन दास बोलते हैं, क्यों बच्चा, इस नगर का नाम क्या है? हलवाई कहता है, अंधेर नगरी महाराज, अंधेर नगरी। इस पर गोवर्धन दास बोलते हैं, और राजा का क्या नाम है?
हलवाई कहता है, चौपट राजा महाराज, चौपट राजा। गोवर्धन दास बोलते हैं, वाह वाह, अंधेर नगरी चौपट राजा, टकासेर भाजी टकासेर खाजा। हलवाई कहता है, तो बाबा जी कुछ लेना देना हो तो दो। गोवर्धन दास बोलता है, बच्चा भिक्षा मांगकर सात पैसे लाया हूँ, साढ़े तीन सेर मिठाई दे दे, गुरु चेले सब आनंद पूर्वक इतने में छक जाएंगे। बच्चा लेकर गोवर्धन दास महंत जी के पास वापस आता है। महंत जी गोवर्धन दास को देखते हुए बड़े ही प्रसन्न भाव से बोलते हैं, बच्चा गोवर्धन दास, कह क्या बच्चा लाया, गठरी तो भारी मालूम पड़ती है। उस पर गोवर्धन दास बोलता है, बाबा जी महाराज बड़े माल लाया हूँ, साढ़े तीन सेर मिठाई है। महंत जी कहते हैं, देखूं बच्चा, वाह वाह, बच्चा इतनी मिठाई कहाँ से लाया, किस धर्मात्मा से भेंट हुई? गोवर्धन दास बोलता है, गुरुजी महाराज सात पैसे भीख में मिले थे, उसी से इतनी मिठाई मोल ले ली है। इस पर महंत जी बोलते हैं, बच्चा नारायण दास ने मुझसे कहा था कि यहाँ सब चीज़ टके सेर मिलती है, तो मैंने इसी बात का विश्वास नहीं किया। बच्चा वो कौन सी नगरी है और इसका कौन सा राजा है जहाँ टके सेर भाजी और टके सेर ही खाजा है? इस पर गोवर्धन दास कहता है, अंधेर नगरी चौपट राजा, टके सेर भाजी टके सेर खाजा। महंत जी कहते हैं, तो बच्चा ऐसी नगरी में रहना उचित नहीं है जहाँ टके सेर भाजी और टके सेर ही खाजा हो। सो बच्चा चलो यहाँ से, ऐसी अंधेर नगरी में हजार मन मिठाई मुफ्त की मिले तो किस काम की, यहाँ एक क्षण नहीं रहना। इस पर गोवर्धन दास कहता है, गुरुजी ऐसा तो संसार में कोई देश ही नहीं है, दो पैसा पास रहने ही से मजे से पेट भरता है, मैं तो इस नगर को छोड़कर नहीं जाऊंगा। महंत जी बोलते हैं, मैं तो इस नगर में अब एक क्षण भी नहीं रहूँगा, देख मेरी बात मान, नहीं पीछे पछताएगा। मैं तो जाता हूँ, पर इतना कहे जाता हूँ कि कभी संकट पड़े तो हमारा स्मरण करना। इस पर गोवर्धन दास बोलता है, प्रणाम गुरुजी, मैं आपका नित्य ही स्मरण करूँगा, मैं तो फिर भी कहता हूँ कि आप भी यहीं रहिए। महंत जी नारायण दास के साथ चले जाते हैं। गोवर्धन दास बैठकर मिठाई खाने लगता है। दूसरे दिन अंधेर नगरी में राजा चौपट की राजसभा एकत्रित होती है। पहला सेवक चिल्लाकर बोलता है, पान खाइए महाराज। राजा पिनक से चौंक घबरा कर उठता है, क्या सूपन कहाँ आई है महाराज? और फिर भागने लगता है। मंत्री राजा का हाथ पकड़कर, नहीं नहीं, यह कहता है कि पान खाइए महाराज। राजा बोलता है, दुष्ट लुच्चा पाजी, नाहक हमको डरा दिया, मंत्री इसको सौ कौड़े लगे। मंत्री बोलता है, महाराज इसका क्या दोष है, न तमोली पान लगाकर देता ना ये पुकारता। राजा बोला, अच्छा तमोली को दो सौ कौड़े लगे। मंत्री बोलता है, पर महाराज आप पान खाइए, सुनकर थोड़े ही डरे हो, आप तो सूपनखा के नाम से डरे हैं, सूपनखा की सजा हो। इस पर राजा बोलता है, फिर वही ना, मंत्री तुम बड़े खराब आदमी हो, हम रानी से कह देंगे कि मंत्री बेर बेर तुमको सौत बुलाना चाहते हैं। तभी नेपथ्य में दुआई है दुआई है के शब्द गूंजने लगते हैं। दो नौकर एक फरियादी को पकड़ लाते हैं। फरियादी बोलता है, दुआई है महाराज, दुआई है, हमारा न्याय होए। राजा जी कहते हैं, चुप रहो, तुम्हारा न्याय यहाँ ऐसा होगा कि जैसा जम के यहाँ भी ना होगा, बोलो क्या हुआ? फरियादी बोलता है, महाराज कल्लू बनिया की दीवार गिर पड़ी, सो मेरी बकरी उसके नीचे दब गई। दुआई है महाराज, दुआई है, न्याय हो। राजा नौकर से बोलते हैं, कल्लू बनिया की दीवार को अभी पकड़ लाओ। इस पर मंत्री जी बोलते हैं, महाराज दीवार नहीं लाई जा सकती। राजा बोला, अच्छा उसका भाई लड़का दोस्त आसना जो हो उसे पकड़ लाओ। इस पर मंत्री जी कहते हैं, महाराज दीवार ईंट चूने की होती है, उसको कोई भाई बेटा नहीं होता। तो राजा बोलता है, अच्छा कल्लू बनिए को पकड़ लाओ फिर। नौकर लोग दौड़कर बाहर से बनिए को पकड़ कर लाते हैं। क्यों बे बनिए, इसकी लड़की नहीं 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 बक, बरकी नहीं नहीं बकरी क्यों दबकर मर गई? कल्लू कहता है, महाराज मेरा कुछ दोष नहीं, कारीगर ने ऐसी दीवार बनाई कि गिर पड़ी। राजा बोलता है, अच्छा इस कल्लू को छोड़ दो, कारीगर को पकड़ लाओ। कल्लू जाता है और नौकर कारीगर को पकड़ कर लाते हैं। क्यों बे कारीगर, इसकी बकरी किस तरह मर गई? कारीगर बोलता है, महाराज मेरा कुछ कसूर नहीं, चूने वाले ने ऐसा बांधा बनाया कि दीवार गिर पड़ी। फिर राजा जी कहते हैं, अच्छा इस कारीगर को बुलाओ, नहीं नहीं निकालो। कारीगर निकाला जाता है, चूने वाला पकड़ कर लाया जाता है। राजा जी बोलते हैं, क्यों बे खैर सुपारी चूने वाले, इसकी कुबरी कैसे मर गई? चूने वाला कहता है, महाराज मेरा कुछ दोष नहीं, भिश्ती ने चूने में पानी ढेर दिया, इसी से चूना कमज़ोर हो गया। राजा जी इस पर बोलते हैं, अच्छा चुन्नीलाल को निकालो, भिश्ती को पकड़ो। चूने वाला निकाला जाता है और भिश्ती को पकड़ कर लाया जाता है। क्यों बे भिश्ती, गंगा जमुना की किश्ती, इतना पानी क्यों दिया कि बकरी गिर पड़ी और दीवार दब गई? भिश्ती बोलता है, महाराज गुलाम का कोई कसूर नहीं, किस्साई ने मसक इतनी बड़ी बना दिया कि उसमें पानी ज़्यादा आ गया। इस पर राजा बोला, अच्छा कसाई को लाओ, भिश्ती को निकालो। लोग भिश्ती को निकालते हैं और कसाई को लाते हैं। क्यों बे कसाई, मसक ऐसी क्यों बनाई कि दीवार लगाई बकरी दबाई? कसाई इस पर बोलता है, महाराज गडरिया ने टके पर ऐसी बड़ी भेड़ मेरे बात बेची कि उसकी मसक बड़ी बन गई। राजा इस पर बोलता है, अच्छा कसाई को निकालो, गडेरिए को लाओ। कसाई निकाला जाता है और फिर गडेरिए को लाया जाता है। क्यों बे पौंडे के गडेरिए, ऐसी बड़ी भेड़ क्यों बेचा कि बकरी मर गई? इस पर गडेरिया बोलता है, महाराज उधर से कोतवाल साहब की सवारी आई तो उसके देखने में मैंने छोटी बड़ी भेड़ का ख्याल नहीं किया, इसमें मेरा कोई कसूर नहीं महाराज। इस पर राजा जी कहते हैं, अच्छा इसको निकालो, कोतवाल को अभी पकड़ कर लाओ।
गडेरिया निकाला जाता है और कोतवाल को पकड़कर लाया जाता है। क्यों बे कोतवाल, तेने सवारी ऐसी धूमधाम से क्यों निकाली कि गडेरिया ने घबराकर बड़ी भेड़ बेचा, जिससे बकरी गिरकर कल्लू बनिया दब गया? इस पर कोतवाल कहता है, महाराज मैंने तो कोई कसूर नहीं किया, मैं तो शहर के इंतजाम के वास्ते जाता था। मंत्री जी बोलते हैं, यह नहीं तुमने ऐसे धूम से सवारी क्यों निकाली? इस पर राजा जी कहते हैं, हाँ हाँ, यह नहीं तुमने ऐसे धूप से सवारी क्यों निकाली कि उसकी बकरी दबी। उधर गोवर्धन दास सोचता है, गुरुजी ने हमको नाहक यहाँ रहने को मना किया था, माना कि देश बहुत बुरा है, पर अपना क्या, अपन किसी राजकाज में थोड़ी है कि कुछ डर हो। रोज मिठाई चबाना, मजे से आनंद से राम भजन करना। इतना सोचते ही वो मिठाई खाने लगता है। चार प्यादे आकर चारों ओर से उसे पकड़ लेते हैं। पहला प्यादा बोलता है, चल वे चल, बहुत मिठाई खाकर मुटाया है, आज पूरी हो गई। दूसरा प्याला कहता है, बाबा जी चलिए, नमो नारायण कीजिए। गोवर्धन दास घबरा कर कहता है, यह आफत कहाँ से आई भैया, मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है जो मुझको पकड़ते हो? पहला प्यादा बोला, आपने बिगाड़ा है या बनाया है, इससे क्या मतलब, अब चलिए फांसी चढ़िए। इस पर गोवर्धन दास बोलता है, फांसी? अरे बाप रे, मैंने किसकी जमा लूटी है कि मुझको फांसी, मैंने किसके प्राण मारे कि मुझको फांसी? इस पर दूसरा प्यादा बोलता है, आप बड़े मोटे हैं, इस वास्ते फांसी होती है। गोवर्धन दास कहता है, मोटे होने से फांसी, ये कहाँ का न्याय है रे, हंसी फकीरों से नहीं करनी होती। पहला प्यादा बोलता है, जब सूली चढ़ लीजिएगा तब मालूम हुआ कि हंसी है कि सच, सीधी राह से चलते हो कि घसीट कर ले चलें। गोवर्धन दास कहता है, अरे बाबा क्यों बेकसूर का प्राण मारते हो, भगवान के यहाँ क्या जवाब दोगे? पहला प्यादा बोलता है, भगवान को जवाब राजा देगा, हमको क्या मतलब है, हम तो हुक्मी बंदे हैं। इस पर गोवर्धन दास कहता है, तब भी बाबा बात क्या है कि हम फकीर आदमी को नाहक फांसी देते हो? पहला प्यादा बोलता है, बात है कि कल कोतवाल को फांसी का हुक्म हुआ था। जब फांसी देने के लिए उसको ले जाया गया तो फांसी का फंदा बहुत बड़ा निकला, क्योंकि कोतवाल साहब दुबले हैं। हम लोगों ने महाराज से अर्ज किया, इस पर हुक्म हुआ कि एक मोटा आदमी पकड़ कर लाया जाए और कोतवाल की जगह उसको सूली पर चढ़ाया जाए, क्योंकि बकरी मारने के अपराध में किसी न किसी की सज़ा होनी ज़रूर है, नहीं तो न्याय ना होगा। इसी वास्ते तुमको ले जाते हैं कि कोतवाल के बदले तुमको फांसी दें। इस पर गोवर्धन दास बोलता है, तो क्या और कोई मोटा आदमी इस नगर भर में नहीं मिलता जो मुझ अनाथ फकीर को फांसी देते हो?
इस पर पहला प्यादा कहता है, इसमें दो बात हैं, एक तो नगर भर में राजा के न्याय के डर से कोई मुटाता ही नहीं, और दूसरा यह कि इस देश में साधु और महात्माओं की तो हालत खराब है, इसी से तुम्ही को फांसी देंगे। इस पर गोवर्धन दास कहता है, दुहाई परमेश्वर की, अरे मैं नाहक मारा जाता हूँ, अरे यहाँ बड़ा ही अंधेर है। अरे गुरुजी महाराज का कहा मैंने ना माना, उसका फल मुझे आज भोगना पड़ रहा है। गुरुजी कहाँ हो, आओ मेरे प्राण बचाओ। गोवर्धन दास को पकड़े हुए चार सिपाही राजा की सभा में प्रवेश करते हैं। गोवर्धन दास कहता है, हाय बाप रे, मुझ बेकसूर की ही फांसी देते हो। अरे भाइयों कुछ तो धर्म विचारो, अरे मुझ गरीब को फांसी देकर तुम लोगों का क्या लाभ होगा, मुझको छोड़ दो। पहला सिपाही बोलता है, अबे चुप, राजा का हुक्म भला नहीं टल सकता है, यह तेरा आखिरी दम है, राम का नाम ले, बेवफाई शोर क्यों करता है। गोवर्धन दास कहता है, मैंने गुरुजी का कहना ना माना, उसी का यह फल है। गुरुजी ने कहा था कि ऐसे नगर में रहना उचित नहीं है, इस नगर का नाम ही अंधेर नगरी और राजा का नाम चौपट है, तब बचने की कौन आशा है। अरे इस नगर में ऐसा कोई धर्मात्मा नहीं जो फकीर को बचावे। गुरुजी कहाँ हो, बचाओ बचाओ। इतने में ही गुरुजी और नारायण दास का प्रवेश होता है। गुरुजी बोलते हैं, अरे बच्चा गोवर्धन दास, तेरी ये क्या दशा है। इस पर गोवर्धन दास कहता है, गुरुजी दीवार के नीचे बकरी दब गई, सो इसके लिए मुझे फांसी देते हैं। गुरुजी मुझे बचाओ, अब तुम ही मेरे आखिरी आश्रय हो। इस पर गुरुजी कहते हैं, अरे बच्चा, मैंने तो पहले ही कहा था कि ऐसे नगर में रहना ठीक नहीं, तैने मेरा कहना नहीं सुना। गोवर्धन दास कहता है, मैंने आपका कहा नहीं माना, उसी का यह फल है महाराज। अब आप ही मेरे दाता हो, आप ही मेरी प्राणों की रक्षा करो महाराज। महंत जी कहते हैं, कोई चिंता नहीं, नारायण सब समर्थ है। महंत जी भौं चढ़ाकर सिपाहियों से कहते हैं, सुनो, मुझको अपने शिष्य को अंतिम उपदेश देने दो, तुम लोग तने किनारे हो जाओ, देखो मेरा कहना ना मानोगे तो तुम्हारा भला ना होगा। सिपाही बोलते हैं, नहीं महाराज, हम लोग हट जाते हैं, आप बेशक उपदेश दीजिए। सिपाही हट जाते हैं। गुरुजी चेले के कान में कुछ समझाते हैं और समझाने के बाद एकाएक गोवर्धन दास कहता है, तब तो गुरुजी हम अभी फांसी चढ़ेंगे। और फिर महंत जी बोलते हैं, नहीं बच्चा, मुझको चढ़ने दे। और यही कोलाहल मचने लगता है। उधर गोवर्धन दास फांसी पे चढ़ने के लिए कहता है और उधर महंत जी फांसी पे चढ़ने के लिए एकाएक ही अनशन पर बैठ जाते हैं। जब इस बात की भनक राजा के कानों तक पहुंचती है तो राजा सभा में उपस्थित होते हैं और राजा कहते हैं, ये क्या गोलमाल है?
इस पर पहला सिपाही कहता है, महाराज, चेला कहता है मैं फांसी चढ़ूंगा, गुरु कहता है मैं चढ़ूंगा, कुछ मालूम ही नहीं पड़ता कि क्या बात है। राजा गुरुजी से कहते हैं, बाबा जी बोलो, काहे को आप फांसी चढ़ते हैं? मैन जी कहते हैं, राजा इस समय ऐसा शायद है कि जो मरेगा सीधा बैकुंठ जाएगा। मंत्री जी कहते हैं, तब तो हम फांसी चढ़ेंगे। गोवर्धन दास बोलता है, नहीं नहीं, हुक्म हमारा हुआ था, फांसी हमको चढ़ाइए, हम चढ़ेंगे। उधर से कोतवाल जी बोलते हैं, हम लटकेंगे, हमारे सबब तो दीवार गिरी थी, पहला फर्ज तो हमारा बनता है। राजा जी बोलते हैं, चुप रहो सब लोग, राजा के आचत और कौन बैकुंठ जा सकता है, हमको फांसी चढ़ाओ, जल्दी और जल्दी चढ़ाओ। और फिर राजा को लोग टिकड़ी पर खड़ा करते हैं। तो ये नाटक यहीं पर ख़त्म होता है। अब सवाल आता है कि इस नाटक से हमें क्या सीख मिली। इस नाटक से हमें ये सीख मिलती है कि हमें कभी भी अपने जीवन में अत्यधिक लालच नहीं करना चाहिए, क्योंकि अत्यधिक लालच हमारी सोचने और सही गलत को पहचानने की क्षमता को कमज़ोर कर देता है। और यही हुआ है इस नाटक में राजा चौपट और गोवर्धन दास के साथ। तो आज का हमारा सफ़र यहीं पर ख़त्म होता है। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, क्योंकि ये हमारे चैनल के ग्रो के लिए बहुत ही आवश्यक है। इसमें आपकी मुश्किल से चार सेकंड जाएंगी, लेकिन ये हमारे लिए बहुत ही कीमती है।